हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Pathshala Rishikesh के यूट्यूब चैनल पर। हम कर रहे हैं previous year based geography MCQ, जिसमें इंडियन GEOGRAPHY भारतीय भूगोल की अगली क्लास है। इसमें हम नदियों के किनारे बसे प्रमुख शहर, बड़े शहर, उनसे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस करेंगे और साथ में करेंगे इंडिया के वाटरफॉल, जलप्रपात। हर एग्जाम्स में एक या दो क्वेश्चन इनसे रिलेटेड आता है, तो ये एक बहुत इजी टॉपिक भी है, लेकिन ये आपको याद होना चाहिए। इसमें आपके जो रिवर बेस्ड हैं या जो रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं उन्हें भी मैं आपको बताता चलूंगा, उनके बारे में जो एक्स्ट्रा फैक्ट होंगे, तो कहीं ना कहीं आपका रिवर सिस्टम या ड्रेनेज सिस्टम भी एक हिसाब से रिवाइज्ड होगा। तो शुरू करते हैं। GEOGRAPHY MCQ सीरीज को मैं कंप्लीट कर रहा हूं, प्रीवियस ईयर बेस्ड हैं। इसमें चाहे आपका एसएससी का एग्जाम हो, चाहे आप स्टेट पीएससी, स्टेट पीएससी में आप चाहे BPSC की, UKPSC की या आप UPPSC या RAS की तैयारी कर रहे होंगे, तो ये काफी बेनिफिट आपको होगा। इस MCQ सीरीज से पहले Pathshala Rishikesh कोचिंग के ऑफलाइन बैचेस इन सभी एग्जाम्स के लिए चल रहे हैं। आप कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट कर करके बात करके जानकारी ले सकते हैं। सभी ऑफलाइन बैचेस के न्यू बैचेस स्टार्ट हो गए हैं। बैंक के लिए स्पेशल बैंक बैचेस हैं होने वाले एग्जाम्स के लिए, तो आप एनरोल कर सकते हैं। चलिए पहले क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। भारत की जो सबसे मेजर रिवर है गंगा रिवर, गैंगीज, गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर कौन सा है? इसका मतलब है ये जो क्वेश्चन है देखिए वो कह रहा है कि गंगा नदी के किनारे चारों शहर बसे हुए हैं। कौन कौन से? वाराणसी भी गंगा के किनारे है, पटना भी, इलाहाबाद भी और कानपुर भी। आपको बताना है कि सबसे बड़ा शहर कौन सा है। तो देखिए दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के आधार पर, जनगणना के आधार पर यह बताना है। आंसर जब आप बता रहे हैं तो मैं आपको साथ-साथ बताता चलूं कि सबसे बड़ा शहर हो जाएगा कानपुर। कानपुर इसका सही आंसर है। गंगा नदी को भारत की राष्ट्रीय नदी, भारत की राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया था। क्या आप बता पाएंगे कब राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया था? क्या आप बता पाएंगे ये कब किया गया था? तो मैं बता दूं जिन्हें याद नहीं आ रहा है, ये किया गया था 2008 में। गंगा की जो कुल लंबाई है वो है भारत में 2525 किलोमीटर। 2525 किलोमीटर गंगा जब बहते हुए जाती है तो इसका जो ओरिजिन है वो है देवप्रयाग। देवप्रयाग या गोमुख के पास, आप कहेंगे गोमुख, तो देवप्रयाग में ये बनती है जहां दो नदियों का संगम होता है, अलकनंदा और अलकनंदा और भागीरथी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो पहले उससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि भारत में नदियों के किनारे एक बहुत बड़ा मेले का आयोजन होता है जिसे हम कहते हैं कुंभ मेला। इसी को मैं आपको बता दूं कि महाकुंभ, मतलब अगर कुंभ मेले को महाकुंभ कहा जाए तो वो 12 वर्ष पे लगता है, जबकि अर्धकुंभ या सिर्फ कुंभ मेला जो है वो 6 वर्षों में लगता है, मतलब प्रत्येक 6 वर्ष के बाद कुंभ मेला लगता है। कुंभ मेला भारत में चार जगहों पर लगता है, चार जगहों पर, चार स्थानों पर लगता है भारत में। किस किस में लगता है? तो देखिए एक तो हरिद्वार है, हरिद्वार है जो कि गंगा किनारे है। दूसरा प्रयागराज या जिसका पुराना नाम हुआ करता था इलाहाबाद, ठीक है। फिर है उज्जैन, फिर है उज्जैन और फिर है, फिर है नासिक। तो मैं पूरी जानकारी आपको दूंगा कौन-कौन सी नदियों के किनारे चारों शहर हैं। कुंभ मेला चार शहरों में आयोजित किया जाता है, किस किस नदी के किनारे, तो आगे बात करेंगे। हमने कानपुर की बात की थी, तो आपको डेटा याद नहीं करना है, बस मैं आपको बता दे रहा हूं कि कानपुर सबसे बड़ा शहर है जनगणना के हिसाब से, जो किसके किनारे है, गंगा नदी के किनारे है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगा होगा। आगे चलते हैं। निम्न में से कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है? देखिए मैंने कहा कि गंगा भारत की सबसे इंपॉर्टेंट रिवर है जिसकी कुल लेंथ 2525 किलोमीटर है, ठीक है। भारत में उत्तराखंड के पास से बहने के बाद ये पश्चिम बंगाल में जाती है, जहां से फिर ये बे ऑफ बंगाल में चली जाती है, ठीक है। उत्तराखंड, यूपी, अगर मैं बात करूं उत्तराखंड, यूपी, बिहार और वेस्ट बंगाल, ठीक है। तो ये यहां जाती है और यहां से फिर बे ऑफ बंगाल में चली जाती है। बोला कौन सा शहर स्थित नहीं है, तो देखिए फतेहपुर, भागलपुर, उत्तरकाशी या कानपुर। तो जो उत्तरकाशी है वो तो इसके ओरिजिन से ऊपर की तरफ पड़ जाता है, यही एक शहर है या एक डिस्ट्रिक्ट है, जिला है, उत्तराखंड की ये जगह है उत्तरकाशी, जो गंगा नदी के किनारे नहीं है। फतेहपुर है, भागलपुर है, कानपुर है, ये हमने पढ़ा है। आगे चलते हैं। लेह अवस्थित है, लेह अब यूटी हो गया है, लेह और लद्दाख आप जानते हैं, ठीक है। तो लेह यूटी हो गया है। आपको ये डायग्राम पिक्चर भी मैंने रखी है ताकि आपको काफी हेल्प मिल सके। यहां पर हम बात करेंगे कि लेह की अवस्थिति क्या है, क्या वो झेलम नदी के दाएं तट पर है, क्या वो बाएं तट पर है, या सिंधु के दाएं या सिंधु के बाएं पर है। तो देखिए सिंधु नदी की बात करें, सिंधु की कुल लंबाई की अगर मैं बात करूं तो जो सिंधु की कुल लंबाई है, कुल लेंथ है, वो है 2880, ठीक है, 2880। भारत में इसकी लेंथ इतनी नहीं है, भारत में इसकी लेंथ लगभग 1100 किलोमीटर है, ठीक है, लगभग 1100 है, ये आप ध्यान रखेंगे। चलिए तो मैं आपको बताता चलूं, यहां से मानसरोवर झील से सिंधु रिवर का ओरिजिन होता है, सिंधु रिवर का ओरिजिन होता है, जिसके बाद वो लेह लद्दाख में बहने के बाद जम्मू कश्मीर को छूते हुए पाकिस्तान में चली जाती है। तो यही हिस्सा है। और इसके अगर आप बात करेंगे तो दाएं तट पर, दाएं तट पर सिंधु नदी के कौन बसा हुआ है, तो आप कहेंगे लेह बसा हुआ है। उम्मीद है आपको इस डायग्राम से भी समझ आया होगा, क्वेश्चन अच्छा लगा होगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है, यानी कि मैच नहीं है। देखिए गोरखपुर आप सभी जानते हैं, योगी आदित्यनाथ यूपी के जो सीएम है, गोरख राप्ती नदी के किनारे है। लुधियाना किस नदी के किनारे है? जबलपुर नर्मदा, सूरत ताप्ती। तो देखिए जो लुधियाना है, आपने रिवर का नाम सुना होगा सतलज रिवर। सतलज रिवर का भी ओरिजिन कहां से होता है? ये होता है मानसरोवर झील से। याद रहेगा, तिब्बत में मानसरोवर झील, चाइना जिस पर अधिकार जमाता है, तो मानसरोवर लेक से सिंधु, सतलज, यहां से सिर्फ सतलज ही नहीं, यहां से अभी मैंने आपको बताया कि कौन सी एक रिवर सिंधु भी निकलती है। एक और अगर बताना चाहो तो आप कहोगे ब्रह्मपुत्रा रिवर, मतलब काफी बड़ी बड़ी रिवर जो है वो मानसरोवर झील से निकलती हैं, ठीक है। जबलपुर एमपी में है, नर्मदा नदी के किनारे। सूरत गुजरात का बड़ा शहर है, ताप्ती नदी के किनारे। रावी मैंने आपको बता दिया। नर्मदा और ताप्ती की अगर हम बात करें तो पश्चिम वहनी, पश्चिम वहनीय दोनों नदियां हैं, नर्मदा भी, नर्मदा भी और ताप्ती भी, यानी कि कहां जाती हैं, अरब सागर में जाती हैं। दूसरा पॉइंट क्या बोलोगे आप, दूसरा बोलोगे कि ये भ्रंश घाटी या रिफ्ट वैली में बहने वाली, क्या भ्रंश घाटी या रिफ्ट वैली में बहने वाली ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है भारत की, नर्मदा और ताप्ती, ठीक है। अमरकंटक पठार एमपी के पास से ये इनका ओरिजिन है। आगे चलते हैं, सुमेलित नहीं है, देखिए एक क्वेश्चन है लेकिन उसमें चार चार पांच पांच आपके ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है कि मेज जो आपका एग्जाम है उसके लिए ये मेजर तरीके से आपको कवर करेगा, है ना। ऐसा नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन ही लिया, एक क्वेश्चन एक और बहुत लंबी वीडियो बना दी। बहुत अच्छी वीडियो, वीडियो लेक्चर आपको मिलेगा क्वालिटी का। तो देखिए अहमदाबाद किस शहर के किनारे है, मतलब कौन सुमेल नहीं है बताना है। अहमदाबाद साबरमती, हैदराबाद कृष्णा, चंबल कोटा, कोटा चंबल या नासिक गोदावरी। तो देखिए जो हैदराबाद है, अहमदाबाद साबरमती के किनारे बिल्कुल सही बात है, लेकिन हैदराबाद जो है वो कृष्णा के किनारे नहीं है। हैदराबाद है मूसी नदी के किनारे। हैदराबाद जो है वो है मूसी नदी के किनारे, जो कृष्णा की एक सहायक है, ट्रिब्यूटरी रिवर है। बात अगर कृष्णा की करें तो देखिए कृष्ण भगवान महाबलशाली थे, तो कृष्णा का जो ओरिजिन है वो है महाबलेश्वर से। और महाबलेश्वर कहाँ है, तो आप कहेंगे कि महाबलेश्वर है महाराष्ट्र में। आ रही है इतनी बात समझ में। कोटा चंबल में है, बिल्कुल एकदम याद कर लो। नासिक गोदावरी में है। मैंने आपको कहा था कि नासिक के किनारे लगता है महाकुंभ, है ना। महाकुंभ क्योंकि बारह वर्ष वाला लगता है, अर्धकुंभ भी लगता है, उसे अर्धकुंभ कहेंगे, नासिक में ही लगता है। गोदावरी नदी के किनारे कहां पर, गोदावरी नदी। नासिक कहाँ है, तो आप सभी जानते हैं कि नासिक भी कहाँ हो जाएगा, महाराष्ट्र। गोदावरी के बारे में आगे मैं बताता चलूंगा। आगे चलते हैं। निम्नांकित में से कौन सा जोड़ा गलत है, यानी कि कौन सा जोड़ा मैच नहीं है। कोटा चंबल आपने बिल्कुल अभी पढ़ा तो बिल्कुल सही हो जाएगा। भुवनेश्वर महानदी, जबलपुर नर्मदा, सूरत ताप्ती, तो आपका रिवीजन हो गया कि भुवनेश्वर महानदी के किनारे नहीं है। महानदी की अगर हम बात कर लें तो छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ से इसका ओरिजिन है, छत्तीसगढ़ से इसका ओरिजिन होता है महानदी का, ठीक है। ये उड़ीसा में जाती है, बहते हुए उड़ीसा में जाती है और भारत का सबसे बड़ा लेंथ में जो डैम है, बांध है, यानी कि हीराकुंड डैम, हीराकुंड जो बांध है वो इसी रिवर पर बंधा बना हुआ है, हीराकुंड डैम, ठीक है। तो महानदी आपको याद हो जाएगी। अगर हम बात करें तो उड़ीसा का एक शहर है जिसका नाम है कटक, जिसका नाम है कटक, ठीक है। तो आपको कटक मिल जाएगा, कटक मिल जाएगा महानदी के किनारे, ये आपको ध्यान रखना है। आगे चलते हैं, सुमेलित कीजिए।
कटक किस नदी के किनारे है? आपको मिलाना है, चार ऑप्शन यहाँ पर अलग अलग हैं। तो देखिए लुधियाना हमने पहले पढ़ा था सतलज रिवर पर, नासिक आपने पढ़ा है गोदावरी रिवर पर, उज्जैन शिप्रा, उज्जैन में भी क्या लगता है? कुंभ मेला लगता है जो कि मध्य प्रदेश में है, शिप्रा नदी के किनारे है। कटक की बात आ गई तो अभी मैंने आपको बताया कि कटक है महानदी में, और महानदी छत्तीसगढ़ उड़ीसा में इस पर डैम है जिसका नाम है हीराकुंड डैम। क्या नाम है? हीराकुंड डैम। ठीक है, सतलज के बारे में मैंने आपको बता दिया है। सतलज जो रिवर है उसका ओरिजिन होता है मानसरोवर झील से। निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सुमेलित नहीं है? फिर से तो अहमदाबाद साबरमती याद हो गया होगा, उम्मीद है, इतनी बार मैंने आपको बताया है। साबरमती का आश्रम गुजरात में 1915 में स्टैब्लिश किया गया था। लखनऊ, लखनऊ नवाबों का नगर है, नवाबों का शहर है, गोमती रिवर के किनारे है, याद रखेंगे। गोमती के किनारे एक और शहर है जिसे हम प्यार से जौनपुर कहते हैं। भुवनेश्वर क्या महानदी के किनारे है? अब तो आपको याद हो गया होगा, उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर, महानदी के किनारे नहीं है, बल्कि किसी भी नदी के किनारे नहीं है, एक मुख्य नदी के किनारे तो नहीं है, कम से कम आपको याद रखना है। उज्जैन कुंभ लगता है, महाकुंभ यहाँ लगता है, शिप्रा नदी के किनारे है। कहां पर है उज्जैन? मध्य प्रदेश में, महाकाल की नगरी है भैया उज्जैन। चलिए, उज्जैन स्थित है चंबल नदी के दाएं तट पर, शिप्रा नदी के तट पर, गोदावरी नदी के तट पर या नर्मदा नदी के तट पर। तो बिना सोचे समझे आप अब उज्जैन को शिप्रा नदी के तट पर बताएंगे। उम्मीद है यहां तक बात समझ आई होगी। नगर और उनकी समीपवर्ती नदियां बैतूल, जगदलपुर, जबलपुर, उज्जैन शहर हैं, इंद्रावती, नर्मदा, शिप्रा और ताप्ती। तो देखिए पहले कुछ बात करते हैं कि हम जबलपुर की बात करें तो जो आता है उससे मिलाते चलो, नर्मदा कह दोगे, उज्जैन आता है उज्जैन तो शिप्रा कह दोगे। अब ताप्ती बचा तो बैतूल जिला, यहीं से ताप्ती का ओरिजिन है। जगदलपुर, इंद्रावती, इंद्रावती, इंद्रावती जो सहायक नदी है किसकी है? तो गोदावरी रिवर की है, गोदावरी रिवर की है, ये बात आपको ध्यान रखना है। इसकी लेंथ लगभग लगभग 1465 किलोमीटर के आसपास है। लेंथ टोटल लंबाई जो है वो 1465 के आसपास है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित शहरों में से कौन सा गंगा नदी के किनारे है? कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे है? तो देखिए गंगा नदी के किनारे भारत में सबसे ज्यादा शहर है, सबसे बड़ी लेंथ की रिवर है भारत की, सबसे लंबी नदी है, राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया 2008 में। कानपुर और बक्सर, कानपुर यूपी में, बक्सर कहां? पश्चिम बंगाल में। मुंगेर, भागलपुर ये हैं बिहार में। कन्नौज और बिजनौर यूपी में, हरिद्वार वाराणसी यूपी में, हरिद्वार उत्तराखंड में। ये सभी के सभी जो शहर हैं ये हैं गंगा नदी के किनारे। तो आपको ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा होगा, इसको तो नोट कर लो और साथ-साथ कर लो याद।
आ रही है इतनी बात समझ में? निम्नलिखित में से कौन सा शहर, अगला क्वेश्चन है, कौन सा शहर किसी नदी के किनारे नहीं है? ये क्वेश्चन मैं आपको बताऊं, इस तरह का ऑप्शन मैंने बदले हुए हैं थोड़े से, इस तरह का क्वेश्चन सीडीएस के एग्जाम में देखने को मिला। कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा शहर किसी नदी के किनारे नहीं है। इसका मतलब था कि भाई आपको पता होगी कौन सा शहर किस नदी के किनारे है। तो देखिए नासिक, आपने पढ़ा कि नासिक है गोदावरी नदी के किनारे, उम्मीद है समझ आया होगा, गोदावरी नदी के किनारे। संबलपुर ये है महानदी के किनारे। महानदी कहाँ हुई तो आप उड़ीसा को जानते हैं, वहीं संबलपुर। राजमुंद्री जो है, राजमुंद्री जो है ये गोदावरी, गोदावरी नदी के किनारे मिल जाएगा, क्योंकि ये आपको मिलेगा आंध्रा प्रदेश में, ठीक है। भोपाल की अगर मैं बात करूं जो कि एमपी की राजधानी है, यही ऑप्शन रखा गया था और यही नहीं था, नहीं है किसी भी नदी के किनारे, किसी भी नदी के किनारे नहीं है, नदी के किनारे नहीं है, ये बात आप याद कर लो, नदी के किनारे नहीं है, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहली बार आपने देखा होगा, आपको अच्छा लगेगा, अगर रिवाइज नहीं करेंगे तो समझ नहीं आएंगे चीजें, ठीक है। अब हमने वाटरफॉल की बात करी तो हम वाटरफॉल पे आ गए हैं और पहला ही वाटरफॉल हमारा है कि हुंड्रू जलप्रपात या वाटरफॉल, झरना है ना। अगर जिन्हें ये प्रपात वर्ड ना समझ आए, वाटरफॉल का मतलब है जलप्रपात, तो हुंड्रू जलप्रपात किस नदी पर है? इंद्रावती, कावेरी या सुवर्णरेखा। तो देखो झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा के वाली नदी सुवर्णरेखा नदी, सुवर्णरेखा इसे कहा जाता है, इस पर ही है हुंड्रू जलप्रपात। इंद्रावती के बारे में मैंने आपको बताया था, गोदावरी नदी की सहायक नदी है। कावेरी के बारे में आपको बताते चलें, कावेरी नदी का जो ओरिजिन है वो है कर्नाटक। कहां से है? कर्नाटक से। कर्नाटक में कहां? तो कहेंगे ब्रह्मगिरी, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियां। कहां? ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों, पहाड़ियों से है इसका ओरिजिन, कावेरी रिवर का, ठीक है। आपको 800 किलोमीटर के आसपास इसकी क्या है, लेंथ है। इसका डिस्प्यूट भी रहता है, मेजर जो डिस्प्यूट है वो है तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच, लेकिन केरला भी इसमें शामिल रहता है, इसमें पुडुचेरी भी शामिल रहता है, ठीक है। चार राज्यों के साथ एक यूटी है, तीन राज्य और एक यूटी है, तो इसका कावेरी का रहता है रिवर डिस्प्यूट। उम्मीद है आपको समझ आ रही होंगी, मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको एक एक क्वेश्चन को मैं डिटेल में करता चलूं। क्वेश्चन पढ़िए, आंसर कीजिए और आगे चलते हैं। भारत का सबसे बड़ा वाटरफॉल जलप्रपात जोग प्रपात किस नदी पर है? चार ऑप्शन है। देखिए जोग प्रपात को ही महात्मा गांधी, महात्मा गांधी वाटरफॉल या प्रपात, जलप्रपात कहते हैं, ठीक है। ये भारत के कर्नाटक राज्य में है। किस राज्य में है? कर्नाटक राज्य, कर्नाटक स्टेट में है। ये है शरावती रिवर पर। किस रिवर पर है? शरावती रिवर पर। बाकी तीन रिवर्स को मैं खूब डिस्कस कर चुका हूं, तो अभी आगे चलते हैं फटाफट से।
भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा वाटरफॉल, नियाग्रा जलप्रपात कहा जाता है? ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, वो तो मैं आपको बता ही दूंगा। आपको ध्यान देना है, आपको मुझे बताना है कि नियाग्रा वाटरफॉल एक्चुअल में वर्ल्ड में कहाँ है, वो नियाग्रा वाटरफॉल वर्ल्ड में कहाँ है, किस देश या किस कॉन्टिनेंट में है, ये आपको बताना है वर्ल्ड में। मैं बात करूंगा चित्रकूट की, एमपी के पास, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर के पास आपको मिल जाएगा चित्रकूट वाटरफॉल, चित्र, चित्रकूट जलप्रपात। ठीक है, इसको ही भारत का नियाग्रा वाटरफॉल, बहुत फेमस है नियाग्रा वाटरफॉल वर्ल्ड लेवल पर, बहुत ही प्यारा, और दो देशों की बाउंड्री के पास है। चित्रकूट को भी नियाग्रा भारत का लोकप्रिय रूप में कहा जाता है, खूबसूरत है, तो आपको ध्यान देना है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत के निम्न जलप्रपातों में से कौन गोवा में स्थित है? तो देखिए गोवा में स्थित है, गर्मियों का मौसम है, आपको ये बहुत अच्छा लगेगा देख करके कि कुछ इस तरह का वाटरफॉल देखने को मिलता है। कौन सा है गोवा में? तो दूध सागर, दूध सागर जो वाटरफॉल है ये है गोवा में। धुआंधार नर्मदा नदी पर है एमपी में। नोगलखोई और लैंड सिंह दोनों ही कहां पर हैं? तो ये हैं मेघालय में। कहां पर है? मेघालय में। उम्मीद है क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आएगा और याद करने में भरपूर मदद मिलेगी। भारत के निम्न झरनों में से सर्वाधिक ऊंचाई वाला कौन सा झरना है? तो देखिए जब तक इस नए झरने के बारे में पता नहीं चला था तब तक समाज महात्मा गांधी, महात्मा गांधी वाटरफॉल या आप इसको जोग गरसोप्पा जलप्रपात वाटरफॉल के नाम से जानते थे। लेकिन यूपीपीसीएस ने यह क्वेश्चन दिया कि कुंचिकल झरना राजस्थान में भी आया है, 455 मीटर, कर्नाटक में ही है, कर्नाटक में, कर्नाटक में ही है, शरावती, शरावती नदी पर, माफ कीजिएगा वराही रिवर पर, ठीक है, वराही रिवर पर है। किस रिवर पर है? वराही, वराही रिवर पर है ये आपका कुंचिकल वाटरफॉल, ठीक है। जोग, जोग जो था वो था शरावती रिवर पर, ठीक है, जोग जो है वो है शरावती रिवर पर। तो उम्मीद है आपको समझ आया होगा, कुंचिकल कर्नाटक में है और यही भारत का सबसे ऊंचा झरना है। उम्मीद करता हूं आपको सारे क्वेश्चन, देखिए एमसीक्यू इस तरीके से किए जाएंगे कि प्रीवियस ईयर बेस्ड हो और आपको वो सारे याद हो जाएं। चलिए तो देखिए मैच द फॉलोइंग में कौन सा मैच नहीं करता है ये बताना है। चूलिया जलप्रपात, जोग और धुआंधार, तो आपको आसान लगेगा। धुआंधार नर्मदा पे हमने बात की, शिव समुद्रम कावेरी रिवर पर है, चूलिया चंबल पर है, चा से चूलिया, चा से चंबल, ऐसे याद कर लो। जोग आपने बार बार पढ़ा और अभी मैंने बताया कि शरावती रिवर पर है, ना कि कृष्णा रिवर पर, तो ये याद हो जाएंगे आपको, उम्मीद करता हूं ऐसी। चलिए इस वीडियो लेक्चर में मैंने वाटरफॉल और नदियों के किनारे बसे प्रमुख शहरों को कवर किया। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर पीडीएफ के लिए हमें ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।